आंगनबाड़ी के कार्यकर्ता, सहायिका व बच्चों के माता पिता को मेरा नमस्कार। जो है, अगर आप में से कोई भी एक्टिविटी पहली बार देख रहा है तो जो है आप अपने बच्चों को फ़र्स्ट एक्टिविटी से ही आप ये एक्टिविटी करवाइएगा और जो है कार्यकर्ता अगर पहली बार देख रही है तो पहली एक्टिविटी से ही ग्रुप में सेंड कीजिएगा। तो दोस्तों, आज की जो एक्टिविटी है वो है भाषा के विकास के लिए। तो हम बच्चों को जो है स्टोरी सुनाते स्टोरी सुनाना है जिससे बच्चों को भाषा का विकास भी होगा और इसके साथ साथ बच्चे नए नए शब्द सीखेंगे भी। तो आज मैं जो आपको सुनाने वाली हूँ वो है बंटू और बबली की कहानी। ये है बंटू और ये है बबलू, बबली। तो जो है बंट बंटू अपनी दोस्त बबली से मिलने के लिए जाता है। तो बबली जो है जंगल में रह, जंगल के रास्ते से उनका घर पड़ता था, तो इसीलिए बंटू वहाँ से जंगल से होके वो जाता है। तो जैसे ही वो बबली से मिलने के लिए जाता है जंगल से, तो उसको जो है शेर मिलता है। तो शेर को देख के सबसे पहले तो बंटू डर जाता है, ओह शेर। उसके बाद कहता है बंटू शेर से, शेर भैया, शेर भैया, क्या हुआ बंटू, क्या हुआ, क्यों डर रहे हो? बोलो शेर भैया आपकी मूछ कितनी प्यारी है, आप मुझे एक दिन के लिए दे दो ना। तो शेर कहता है, बंटू इसमें एक बड़ी बात क्या है, आप ले लो। जो है बंटू जो है शेर की जो है मूछ लेके लगा के चल दिया। उसके आगे जैसे जैसे जाता है बंटू को हाथी दिखता है। अब हाथी से कहता है, हाथी भैया, हाथी भैया। हाँ बोलो बंटू। हाथी भैया आपकी देखो ना, आपकी सूंड कितनी प्यारी, कितनी लंबी है, आप मुझे एक दिन के लिए दे दो ना, मैं अपनी दोस्त को दिखाऊंगा। कहते हैं हाँ बंटू आप ले लो। तो जो है बंटू ने जो है शेर की वो हाथी की वो सूंड ले ली। उसके बाद जो है फिर उसके बाद बंटू और आगे जाता है, आगे जाता है, बंटू को दिखता है हिरन। हिरन पानी पी रहा होता है जंगल में। तो वो हिरन से कहता है, हिरन भैया, हिरन भैया आपके सींग तो बड़े प्यारे हैं, तो आप मुझे एक दिन के लिए दे दो ना, मैं अपनी दोस्त जो है को दिखाऊंगा। तो वो कहता है अच्छा बंटू, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, आप ले लो। तो जो है बंटू ने जो है शेर की मूछें ले ली, हाथी की सूंड ले ली और हिरन की सींग ले लिए। उसके बाद जो है बंटू आगे चला। बंटू को फिर टाइगर दिखता है। टाइगर से कहता है बंटू, टाइगर भैया, टाइगर भैया आपकी पूंछ कितनी लंबी है, कितनी लंबी है, आप मुझे एक दिन के लिए अपनी पूंछ दे दो ना, मैं अपनी दोस्त को दिखाऊंगा। कहता अच्छा बंटू इसमें कौन सी बड़ी बात है, आप ले लो। तो उसने बंटू ने जो है उसकी पूंछ ले ली। पूंछ लेकर लगा के बंटू चलने लग गया। जैसे जैसे जाके वो डफली के घर पहुंच गया। अब दरवाज़ा खटखट खट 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 जो है डफ डफली आती है, कौन है? देख के डर जाती, ओह ये कौन है?
अरे ब, ब, बबली डरो मत, मैं हूँ बंटू। बंटू ये क्या कर रखा है तुमने? जो है हटाओ उन्हें सब। जो कहता है ये मैंने जो है आ, हटा के कहता है ये तो मैंने उनसे ले जो है ले ली, शेर से देखो मूछ ली, जो है हाथी से सूंड ले ली, हिरन से सींग ली, मैं तुम्हें दे, और जो है टाइगर से इसके जो है पूंछ ले ली, मैं आपको दिखाने के लिए आया हूँ, देखो ना मैं कितना प्यारा लग रहा हूँ। कहता हटो बंटू, हटाओ ये सब चीज़ कैसी है, जो जानवरों की चीज़ है, जो जानवरों के हाथ मुंह बनाए भगवान ने उनके अकॉर्डिंग बनाए हैं, जो आपके हैं वो हमारे जैसे, हम ऐसे ही अच्छे लगते हैं, ये हटाओ और उनको दे दो वापस। बंटू ने उनकी बात मानी डफली की, और बंटू और डफली दोनों घूमने चले गए। हाँ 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 हाँ, कहानी खत्म। इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने बच्चों को ये कहानी सुनाइएगा बंटू और डफली की। और अगर आपके पास इस तरीके से एनिमल्स हैं तो उनको बच्चों को एनिमल्स दिखा के, नहीं तो कल्पनाशील या हाव भाव के साथ आप जो है ये कहानी सुना सकते हैं। और देखिएगा बच्चे बच्चे इसमें बहुत इंटरेस्ट लेते हैं, क्योंकि बच्चों को कहानियाँ सुनना बहुत पसंद होता है। तो आप भी दोस्तों अपने बच्चों को ये कहानी ज़रूर सुनाइएगा। आज के लिए दोस्तों इतना ही। नमस्कार दोस्तों।